Hello friends, welcome back to my channel Busy Brush. मैं हूं संगीता अवस्थी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए VERTICAL GARDEN से रिलेटेड कुछ नए आइडियाज़ लेकर आई हूं। आज के वीडियो में मैंने जो भी DIYs किए हैं वो काफ़ी लो बजट है और बहुत ही अट्रैक्टिव हैं। इन DIYs को बनाना बहुत ही इजी है और इन्हें बनाकर हम अपने घर के जंक मटेरियल को भी यूज़ कर सकते हैं और अपने इन्वायरमेंट को भी प्लास्टिक फ्री बना सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो मैं बता दूं, इस VERTICAL GARDEN को क्रिएट करने के लिए मैंने एक शू रैक का यूज़ किया है। इसको मैंने वाइट और ब्लैक कॉम्बिनेशन में पेंट कर लिया है। फ्रेंड्स, अपर पार्ट है जो इस रैक का, उस पर मैंने लॉन्ग साइज़ के कंटेनर्स को रखा है और इनको मैंने एशियन पेंट से पेंट किया है और उस पर कुछ इंस्पायरिंग और मोटिवेशनल कोट्स को लिख दिया है जो मुझे बहुत पसंद थे और मुझे टाइम टू टाइम मोटिवेट करते रहते हैं। ये छोटू सा आप जो वाटरिंग can देख रहे हैं, ये भी फ्रेंड्स थर्मो स्टील का एक वेस्ट कप था जिसको मैंने पेंट करके और उस पर एयर ड्राई क्ले से कुछ डिज़ाइनिंग कर दी है, उसको पेंट कर दिया है। सेकंड रैक पे देखिए, यहाँ पे हम आते हैं, ये कुछ कर्ड कंटेनर्स थे जो कि खाली थे, वेस्ट थे और इनको मैंने पेंट किया है और पेंट करने के बाद मैंने डॉट डॉट करके और उस पर डिज़ाइनिंग कर दी है। ये देखने में बहुत ही क्यूट लग रहे हैं और इस पर मैंने पोर्टुलाका प्लांट्स को प्लांट कर दिया है। ये देखिए, ये बहुत ही खूबसूरत ब्यूटीफुल लग रहे हैं। अगर आपको पेंटिंग नहीं भी आती है तो आप इसको ईज़िली बना सकते हैं। उसके बाद ये कुछ स्माइली फेस वाले प्लांटर्स को मैंने रखा है यहाँ पे, इसको भी मैंने एशियन पेंट से पेंट करके और क्रिएट किया है। इन, इन प्लांटर्स को आपने मेरे कई सारे वीडियोस में देखा होगा। ये बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं। सी फ्रेंड्स, इसके बाद आप देख रहे हैं इस तरह की मटकी तो लगभग सभी के घरों में आ, मिल जाती हैं और ये किसी न किसी पूजा में यूज़ होती हैं। तो इन पे भी, भी मैंने वर्ली पेंटिंग करी है और इसको मैंने अक्रेलिक कलर से पेंट किया है। उसके बाद ये जो आप येलो कलर का ये बोर्ड देख रहे हैं, इसको मैंने वेस्ट पावर बैंक से क्रिएट किया है। इसको मैंने पेंट करके और उस पर कोट लिख दिया है। उसके बाद ये स्टोन का मैंने यूज़ किया है, ये भी कोट इस लिखा हुआ है। देखिए उसके बाद फ्रेंड्स इस गार्डन का सबसे अट्रैक्टिव आइटम ये डक्स हैं और ये बहुत ही क्यूट हैं, बहुत ही प्यारी बनी हुई हैं और इनको मैंने वॉल पुट्टी से क्रिएट किया है। ये बहुत ही लो बजट हैं और देखने में ये बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती हैं। आप देख सकते हैं मैंने सिक्स डक्स को बनाया है। अगर आप भी इन्हें बनाना सीखना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ, तो इसकी मेकिंग से रिलेटेड वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, आ, ये मैंने इनको प्लेस करने के लिए ग्रास मैट का यूज़ किया है। तो you can see friends all the ducks are going near the water. और वाटर को रखने के लिए मैंने यहाँ पे एक ओल्ड सेरेमिक बोल का यूज़ किया है। इसके अंदर मैंने कुछ कलरफुल स्टोन्स को प्लेस कर दिया है। ये देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहे हैं। ये स्टोन्स मेरे पास ऑलरेडी थे तो मैंने इन्हीं को पेंट कर लिया है। यहाँ पे मैंने कुछ प्लांटर्स को रखा है और उसमें ओरिजिनल प्लांट्स को प्लेस किया है। ये मेरे पास फ्लावर पॉट का एक पेयर था जिसमें से एक ब्रेक हो गया था तो दूसरा एक फ्लावर पॉट बचा हुआ था, इसको मैंने रीपेंट कर लिया है और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। इसमें भी मैंने ओरिजिनल प्लांट को प्लांट किया है। फ्रेंड्स, डक्स के रूट के लिए मैंने ब्रोकन मार्बल का यूज़ किया है। ये मेरे पास कुछ पीसेस पड़े थे जो अनइवन थे तो मैंने इनको ब्रेक करके और उनके डक्स के रूट के फॉर्म में यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने कुछ पेंटेड स्टोन्स का यूज़ किया है, आप देख सकते हैं, जिसमें से कुछ पे मैंने कुछ कोट्स लिख दिए हैं और कुछ पे फ्लावर पैटर्न्स क्रिएट किए हैं। You can see friends. तो सारी डक्स और स्टोन्स को प्लेस करने के लिए मैंने ग्रास मैट्स का यूज़ किया है। इसमें मैंने फोर ग्रास मैट्स छोटी रखी हैं और एक मेरे पास बड़ी थी तो मैंने उसको भी यूज़ किया है। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी तरह का गार्डन क्रिएट कर रहे हैं तो ये ग्रास मैट्स गार्ड किसी भी गार्डन को अच्छे से कॉम्प्लीमेंट करती हैं और इसका लश ग्रीन कलर काफ़ी रियल लुक देता है और ये आपके गार्डन में चार चाँद लगा देता है। उसके बाद हम देखेंगे ये एक वॉल हैंगिंग है जिसमें कुछ पॉम पॉम्स लगे हुए हैं, कुछ बर्ड्स को मैंने ऐड किया है और ये मैंने खुद से बनाया है। इसको मैंने वूल से बनाया है और इसको बनाना भी काफ़ी इजी है। अगर आप कहेंगे तो इसका भी वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँगी। फ्रेंड्स देख सकते हैं ये बर्ड्स ऐसा लग रहा है कि खुशी की वजह से झूम रही हैं और ये पॉम पॉम्स गार्डन में कुछ डिफरेंट और नए कलर्स को ऐड कर रहा है। फ्रेंड्स जो आप ऊपर एक बास्केट देख रहे हैं, इसको किसी ने मुझे गिफ्ट किया था और इसी को मैंने एक नया रूप दिया है। और अगर आप किसी भी विलेज एरिया से रिलेट करते हैं तो आपको पता होगा कि इस तरह की बास्केट वहाँ पे हर घर में आपको देखने को मिल जाएंगी। वहाँ की जो लेडीज़ होती हैं वो इस तरह की बास्केट्स को ईज़िली बनाती हैं और और चपातियों को रखने के लिए भी इसका यूज़ करती हैं। तो ये देखिए मॉर्निंग ग्लोरी के साथ ये बर्ड्स जो है they are dancing. Friends, इस वॉल हैंगिंग को हैंग करने के लिए मैंने आयरन चेन का यूज़ किया है, ये देखिए। और इसको डेकोरेट करने के लिए मैंने आर्टिफिशियल क्रीपर्स को पीछे प्लेस किया है, देख सकते हैं फ्रेंड्स। और ये क्रीपर्स और ये पॉम पॉम्स एक दूसरे को काफ़ी अच्छे से कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ये देखिए। फ्रेंड्स, मेरा सजेशन ये है कि आप जब भी कोई भी गार्डन क्रिएट करें तो इस तरह के कलरफुल वॉल हैंगिंग को प्लेस ज़रूर करें। ये आपके गार्डन को एक डिफरेंट लुक देगा और आपके गार्डन को और भी अच्छे से ब्यूटीफाई करेगा। तो आप देख सकते हैं, ये मॉर्निंग के टाइम मैंने ये वीडियो शूट किया था, अर्ली मॉर्निंग, तो काफ़ी अच्छा उस समय का मौसम रहता है। और अप्रैल मंथ की मॉर्निंग तो और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल होती हैं। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, कुछ मैंने डिफरेंट टाइप की पेंटिंग्स और भी करी हुई हैं। आप ये बकेट देख सकते हैं, इस बकेट में मैंने आ, कुछ रैंडम पैटर्न क्रिएट किए हैं और ऐसे ब्रश स्ट्रोक से मैंने डिज़ाइंस क्रिएट किए हैं। फ्रेंड्स, उसके उसमें मैंने स्पाइडर प्लांट को प्लांट कर दिया है इस बकेट में। उसके बाद जो आप बकेट के अंदर दूसरा कंटेनर देख रहे हैं और इसके इसमें जो है आप बैम्बू स्टिक से बना हुआ प्लांट देख सकते हैं। इसको मैंने भी, इसको भी मैंने खुद से क्रिएट किया है, बट इसका वीडियो मेरे पास नहीं है। आप इसके फ्लावर्स को देख सकते हैं, इसमें बर्ड्स को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये रियल बैम्बू स्टिक्स हैं और इनमें जो बर्ड्स आपको दिख रही हैं ये आ, कुछ स्टिक्स जहाँ पे जॉइंट दिखता है वहाँ पे अपने आप कुछ निकली हुई सी स्टिक्स रहती हैं, तो उन्हीं को मैंने रिमूव नहीं किया है और उसके ऊपर एयर ड्राई क्ले को प्लेस करके मैंने उनको बर्ड्स का शेप दे दिया है। और ये काफ़ी हार्डी है। इसको मैंने लगभग दो साल पहले ही बनाया था, पर इसका वीडियो मेरे पास नहीं है क्योंकि चैनल क्रिएट करने से पहले ही ये बन चुका था। तो अगर आप कहेंगे तो मैं इसको फिर से बना के आपको उसका भी वीडियो प्रोवाइड करा दूँगी। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में और किसी भी कॉर्नर को आप ब्यूटीफाई कर सकते हैं इस प्लांट के थ्रू। तो पहले मैंने इसमें येलो कलर किया था और अब दूसरी बार मैंने इसमें रेड कलर कर दिया है।
फ्रेंड्स, बैम्बू स्टिक्स के इस प्लांट को प्लांट करने के लिए मैंने जो planter बनाया है वो एक मेरा ओल्ड पेंट का डब्बा था, उसी से मैंने इसको क्रिएट किया है। इस पर कुछ कलर के लेयर्स बना दी हैं और उसके बाद में मैंने इसमें लीफ पैटर्न क्रिएट किया है। ये देखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है। फ्रेंड्स, ज़रूरी नहीं है कि आप balcony garden, vertical garden, terrace garden, इन सारे गार्डन्स को क्रिएट करने के लिए बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करें। आप ओल्ड जंक और पुरानी चीज़ों को यूज़ करके भी अच्छे से अपने गार्डन को ब्यूटीफाई कर सकते। फ्रेंड्स, अपने गार्डन में इंस्पिरेशनल कोट्स को ज़रूर स्थान दें। ये आपके आसपास एक पॉजिटिव एनर्जी क्रिएट करते हैं। फ्रेंड्स, एक चीज़ और, कुछ ओल्ड टॉल्स और सीमेंट का यूज़ करके मैंने कुछ सीमेंटेड ये प्लांटर्स बनाए हैं और इनके अंदर मैंने ओरिजिनल प्लांट्स को प्लेस किया है। ये देख सकते हैं आप। और फ्रेंड्स, इनको पेंट करने के लिए मैंने इस बार टेराकोटा कलर का यूज़ किया है। इससे पहले मैंने टेराकोटा कलर कभी भी यूज़ नहीं किया, बट इसका रिज़ल्ट मुझे बहुत ही अच्छा लगा और काफ़ी अच्छा इसका कलर है, काफ़ी क्लियर है और काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है इसको पेंट करने के बाद। फ्रेंड्स, एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगी, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक प्लास्टिक का स्मॉल स्टूल है और उसके ऊपर मैंने ये planter को प्लेस किया है। ये planter मैंने डस्टबिन से क्रिएट किया है। ये एक ओल्ड डस्टबिन था, इसी को मैंने पेंट करके planter का रूप दिया है। और फ्रेंड्स, ये हिबिस्कस है और इसको मैंने कटिंग से लगाया था। इसको मैंने जुलाई में प्लांट किया था और अब इसमें लीव्स आ गई हैं। ये काफ़ी ब्यूटीफुल लगता है और शायद 15 और 10 डेज़ में इसमें ब्लूमिंग भी शुरू हो जाए। कुछ बड्स इसमें दिखाई देने लगी हैं, आप पास से देख सकते हैं। इसमें छोटी-छोटी लीव्स को आप देख सकते हैं और ये कितना हैप्पी लग रहा है प्लांट, ऐसा लग रहा है कि ये अपने पोज देने की कोशिश कर रहा हो। ये देखिए फ्रेंड्स, इतनी ब्यूटीफुल सीनरी हो और इतना ब्यूटीफुल वेदर हो और पॉजिटिव एनर्जी हो तो आपका कुछ देर बैठने का भी मन करेगा। इसलिए कुशन के साथ मैंने यहाँ चेयर को भी प्लेस कर दिया है। तो देखिए काफ़ी ब्यूटीफुल वेदर है, सूरज निकल रहा है और ये अर्ली मॉर्निंग का टाइम था। देखिए आप, ये छत का फ्रंट एरिया है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, क्योंकि मैं रेंट पे रहती हूँ इसलिए आप छत की पेंटिंग को थोड़ा अवॉइड करिएगा, because I can't help it for that. ये मेन रोड दिखती है यहाँ से, छत से आप देख सकते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स ये आप देख सकते हैं ये बैक साइड का एरिया है और ये पूरे छत का लुक है, काफ़ी बड़ी छत है ये। और यहाँ पे मैंने इस तरह का गार्डन क्रिएट किया है। मॉर्निंग का टाइम बहुत ही ब्यूटीफुल रहता है। ये आप क्रो भी यहाँ एक देख सकते हैं, जब तक मैंने वीडियो शूट किया ये क्रो आसपास टहलता रहा। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching friends, bye.